Welcome to the channel educational Unnati. यहाँ पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए जाएंगे जो कि b.ed फर्स्ट सेम के लिए होंगे। b.ed फर्स्ट सेम के जैसे कि डेट शीट आ चुकी है, 27 जनवरी से उनके एग्ज़ाम्स हैं। तो फर्स्ट पेपर इसमें है philosophical and sociological perspective of education का। इसके लिए यहाँ पर 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बताए जाएंगे। इन 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में जो है आपको देखना है कि कौन-कौन से क्वेश्चन कवर होते हैं। उसके बाद आपको आंसर राइटिंग कैसे करनी है और क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे और किस तरह से आप अपनी कॉपी को प्रेजेंट करेंगे। तो आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई जाएंगी। आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इसमें से आ जाता है यहाँ पर, describe the term education. Education term को आपको सबसे पहले डिस्क्राइब करना है, देन आपको एक्सप्लेन करनी है इसमें एजेंसीज ऑफ Education को विद एग्जांपल जो है ये सारी एजेंसीज आपको एक्सप्लेन करनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल इस क्वेश्चन में आप एक्सप्लेन करेंगे Education जो टर्म है वो दो जो है लैटिन वर्ड से मिलकर बना है, एजुकेयर और एजुकेटम से। देन इसका मीनिंग आप डिफाइन करेंगे कि एजुकेटेड का मतलब हो जाता है ट्रेन करना या किसी चीज़ को मोल्ड करना। तो इस तरह से Education के पूरे प्रोसेस में किसी को लीड आउट जब हम करते हैं तो उसे ही शिक्षा कहा जाता है, Education कहा जाता है। हिंदी भाषा के बारे में बताएंगे कि ये शिक्षा शब्द से लिया गया है, संस्कृत के शिक्ष शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है और इसका मतलब होता है किसी को कंट्रोल करना, डायरेक्ट करना या फिर किसी को जो है रूल्स बताना। तो इन सारी चीज़ों को लेकर आप डिफाइन करते हुए आएंगे डेफिनेशन पर। तो स्वामी विवेकानंद या महात्मा गांधी के द्वारा दी गई यहाँ पर आप डेफिनेशन बताएंगे। महात्मा गांधी ने इसमें डेफिनेशन दी है, by education I mean an all round drawing and of the best in the child and man's body, mind and spirit. तो यहाँ पर महात्मा गांधी का कहना था कि Education का मतलब हो जाता है उसकी होलसोल प्रवृत्ति कैसी है और इस बच्चे में या उस आदमी की फिजिकल बॉडी कैसी है, उसका माइंड कैसा है, उसकी स्पिरिट कैसी है। तो इस तरह से आप डेफिनेशन बताते हुए यहाँ पर इस टर्म को डिफाइन करते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप नैरो मीनिंग बताएंगे Education का क्या है। उसके बाद कॉन्सेप्ट ऑफ Education पे आ जाएंगे, उसे डिफाइन करेंगे। देन इंडियन और वेस्टर्न दोनों ही तरह के जो है कॉन्सेप्ट को Education में बताएंगे। इंडियन थिंकर्स की बात करें तो यहाँ पर शंकराचार्य के अनुसार बताएंगे, जिन्होंने बताया है कि Education का मतलब हो जाता है लीड करना सैल्वेशन को। तो यहाँ पर जो दा-, दास प्रथा थी उसको जो है लीड करना Education का मतलब है। देन आप बताएंगे विवेकानंद के अनुसार उन्होंने क्या बताया है Education के बाद, बारे में। इसके बाद श्री अरविंदो के अनुसार बताएंगे और इसके बाद गांधी जी के अनुसार। इस तरह से आप इंडियन थिंकर्स के अकॉर्डिंग बताएंगे, देन वेस्टर्न थिंकर्स के अकॉर्डिंग बताएंगे Education का मतलब, जिसमें प्लेटो आ जाते हैं, रूसो आ जाते हैं। तो इस तरह से आप डिफाइन करेंगे। इसके बाद आएंगे एजेंसीज ऑफ Education में। एजेंसीज ऑफ Education की अगर हम बात करें तो यहाँ पर तीन तरह की एजेंसीज होती हैं Education में।
इसमें फॉर्मल, इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल एजुकेशन हो जाती है एजेंसी। तो इस तरह से यहाँ पर फॉर्मल एजुकेशन के बारे में बताएंगे। फॉर्मल एजुकेशन का मतलब हो जाता है कि क्लासरूम में वेल ऑर्गेनाइज्ड एजुकेशन होती है, और इनफॉर्मल का एजुकेशन का मतलब होता है यहाँ पर कि जो आप स्टार्टिंग से ही, बचपन से ही जो एजुकेशन को ग्रहण करने लगते हैं वो आपकी इनफॉर्मल एजुकेशन में आएगी। जैसे कि आप अपने घर परिवार से जो चीज़ें सीखते हैं या अपने आस पड़ोस से जो चीज़ें सीखते हैं वो इनफॉर्मल एजुकेशन में आती हैं। इसके बाद नॉन फॉर्मल एजुकेशन आती है। तो नॉन फॉर्मल एजुकेशन का मतलब हो जाती है, हो जाता है कि ये एक ऐसी एजुकेशन है जो कि ओपन मोड पर या डिस्टेंस मोड पर आपको एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है, वो सारी एजुकेशन इसमें कवर होगी। जैसे कि आज के टाइम पर इग्नू से या ओपन मोड पर कोर्सेज चल रहे हैं तो वो सारी एजुकेशन इसमें कवर होगी। फॉर्मल एजुकेशन की अगर हम बात करें तो इसमें स्कूल आ जाता है, कॉलेज आता है, यूनिवर्सिटी आता है और रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस आते हैं। इनफॉर्मल एजुकेशन की अगर हम बात करें तो इसमें फैमिली, कम्युनिटी और पीयर ग्रुप आता है। नॉन फॉर्मल एजुकेशन की अगर हम बात करेंगे तो इसमें मास मीडिया, रेडियो, टेलीविज़न और न्यूज़पेपर आता है। इस तरह से ये आपका जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर वाइंड अप हो जाएगा। और ये सारा जो क्वेश्चन आप रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पर वो एक ग्राफिकल तौर पर करेंगे। जैसे एजेंसीज ऑफ एजुकेशन पूछा है यहाँ पर, तो एजेंसीज ऑफ एजुकेशन के लिए आप चार्ट के थ्रू ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे कि तीन इसके पार्ट हैं, पहला फॉर्मल, देन इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल। फिर उसके सब पार्ट्स क्या हैं, क्या-क्या कवर होता है इन सब में, वो सारी चीज़ें बताएंगे। तो इस तरह से जो है पूरा एक चार्ट के तौर पर आप रिप्रेजेंटेशन करेंगे अपने आंसर का। Second, the most important question is what do you mean by philosophy of education? Philosophy of education से आप क्या समझते हैं यहाँ पर, और डिस्कस करना है आपको philosophical फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन के बारे में। तो यहाँ पर ये जो आंसर हो जाता है आपका, इसको लिखने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पर फिलॉसफी टर्म को बताएंगे। फिलॉसफी दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, फिलो प्लस सोफिया से। फिलो का अर्थ हो जाता है लव और सोफिया का मतलब हो जाता है विजडम से। तो फिलॉसफी का जो होल मतलब होगा वो लव फॉर विजडम होता है। तो यहाँ पर आप, आपने ये पहले फिलॉसफी का मतलब बताया, देन फिलॉसफी का कॉन्सेप्ट यहाँ पर बताएंगे कि फिलॉसफी जो है एक तरह से स्पिरिचुअल होती है और ये हमें एम्फेसाइज करती है कि हम जो है प्रैक्टिकल रियल जो है नॉलेज को कैसे रियलाइज़ करें, कैसे एम्फेसाइज करें उसकी नीड को, इसके बारे में बताती है। इंडियन फिलॉसफी के बारे में देन बताया जाएगा। तो इंडियन फिलॉसफी जो पूरी है वो डील करती है चार वेदों से, जो हमारे चार वेद हैं उन्हीं से रिलेटेड होती है ये। चार वेदों में यहाँ पर ऋग्वेद आता है, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद आता है। तो ऋग्वेद जो है वो हमारे तीन तरह के आश्रमों से रिलेटेड होता है, चार तरह के आश्रम से रिलेटेड है ये।
जिसमें गृहस्थ आश्रम आता है, शिक्षा आती है और विवाह आता है और मोक्ष प्राप्ति के लिए आता है। यजुर्वेद जो है ये हमारा बताता है कि कैसे हमें भगवान की स्तुति करनी है, कैसे हमें गॉड को प्रेज करना है। तो ये हमें ऐसे भजन के बारे में, ऐसे जो है श्लोकों के बारे में ज्ञान देता है। फिर सामवेद आता है। सामवेद जो है हमें संगीत का के बारे में बताता है। ये जो दुनिया संगीतमय है, वो जो आविष्कार हुआ है, इसका जो निर्माण हुआ है वो सामवेद से ही हुआ है, क्योंकि सामवेद में ही ये सात तरह के जो ताले हैं वो बताई गई हैं, सारे गा मा पा ध नी सा। तो ये सारी चीज़ें सामवेद में डिस्क्राइब की गई हैं। अथर्ववेद पूरी तरह से साइंस पर रिलेटेड है, ये हमें बीमारियों के बारे में, मेडिकल के बारे में बताता है, उनसे बचने के जो है पूरे उपायों के बारे में बताता है। इसके बाद यहाँ पर इंडियन philosophical स्कूल्स की बात करें तो दो तरह के स्कूल्स होते हैं मेनली। एक हेट्रोडॉक्स स्कूल होते हैं जिनको नास्तिक कहा जाता है। नास्तिक स्कूलों में कौन-कौन से स्कूल आते हैं, तो इसमें चारवाका आ जाता है, जैनिज्म और बुद्धिज्म, ये तीन स्कूल आते हैं। इसके बाद सेकंड जो कैटेगरी है वो ऑर्थोडॉक्स स्कूल्स की है जिनको आस्तिक कहते हैं, जो वेदों पर बिलीव करते हैं, और नास्तिक वो जो वेदों पर बिलीव नहीं करते हैं। तो आस्तिक में कौन-कौन से जो है स्कूल्स आएंगे, इसमें न्याय स्कूल आता है, वैशेषिका, सामाख्या, योगा, पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा, ये जो है छह तरह के स्कूल्स इसमें कवर किए जाते हैं। पहला जो इसमें स्कूल है सामाख्या, वो डील करता है प्रकृति और पुरुष से। इसके बाद यहाँ पर योगा आता है जो पतंजलि से डील करता है, योग के बारे में जो है बताया गया है इसमें। न्याय है यहाँ पर जिसको गौतम ने दिया है और ये न्याय सूत्र से रिलेटेड है। वैशेषिका आता है इसके बाद नेक्स्ट, जिसको कन्नड़ ने दिया है यहाँ पर। देन नेक्स्ट, नेक्स्ट है इसमें से पूर्व मीमांसा, देन फिर उत्तर मीमांसा आता है जिसको वेदांत कहते हैं। नास्तिक स्कूलों में बात करें तो चारवाका आता है पहला, जिसको चारवाका ने ही दिया है, लोकायत के नाम से भी ये जाना जाता है। इसके बाद बुद्धिस्ट फिलॉसफी आती है जिसको सिद्धार्थ गौतम ने दिया है, जिसको बुद्धा के नाम से जानते हैं। जैन फिलॉसफी जिसको महावीर ने दिया है और इसको जो है महावीर के ही नाम से जानते हैं जैन फिलॉसफी को। इस तरह से यहाँ पर फिर आप फिलॉसफी के नेचर और एम्स के बारे में यहाँ पर डिस्क्राइब करेंगे। इसके बाद ब्रांचेज ऑफ फिलॉसफी की बात करें तो तीन तरह की ब्रांचेज होती हैं। पहली ब्रांच होती है इसमें से मेटाफिजिक्स की, जिसमें नेचर और रियलिटी का नेचर क्या है, उसकी प्रकृति क्या है, इसके बारे में बताया जाता है। एपिस्टेमोलॉजी सेकंड इसकी ब्रांच हो जाती है, जिसमें थ्योरी ऑफ नॉलेज के बारे में बताया जाता है, नॉलेज क्या है ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। एक्सियोलॉजी इसकी थर्ड ब्रांच होती है, जिसमें वैल्यूज़ के बारे में बताया जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर तीन ब्रांचेज हो गई।
इसके बाद अगर इम्पोर्टेंस की या रिलेशन की बात करें फिलॉसफी और एजुकेशन के बारे में, तो फिलॉसफी जो है एक तरह से डायरेक्शन प्रोवाइड करती है एजुकेशन को, प्रैक्टिकल फेज प्रोवाइड करती है फिलॉसफी। इसके बाद एजुकेशनल एक्ट्स के बारे में बताती है। इसके साथ साथ फिलोसफी, पॉलिटिकल जो फिलॉसफी है वो रेगुलेट करती है एजुकेशन को, और फिलॉसफी जो है आंसर करती है हर तरह के क्वेश्चंस को, जो भी एजुकेशन में क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं उनको फिलॉसफी के द्वारा आंसर किया जाता है। जिन क्वेश्चंस का आंसर आपको साइंस में भी नहीं मिलता है उन सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको फिलॉसफी में मिलता है। तो इस तरह से यहाँ पर ये क्वेश्चन हो गया। द नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे जो कि आ जाता है third question, discuss the educational thoughts of Rousseau. Rousseau के एजुकेशनल थॉट क्या हैं वो आपको बताने हैं और इनका इम्पैक्ट क्या है एजुकेशन में को लेकर। पहले इन्होंने क्या बताया है और मॉडर्न में उसका क्या इम्पैक्ट है मॉडर्न एजुकेशन में, वो सारी चीज़ें आपको डिफाइन करनी है। तो रूसो यहाँ पर जो है वो स्कूल्स ऑफ philosophy में बात करें तो नेचुरलिज्म को सपोर्ट करते थे और इन्होंने जो है ने-, नेचर के द्वारा ही शिक्षा को देने के लिए बताया है कि जब बच्चे चार दीवारी से हटकर नेचर से जो है शिक्षा लेते हैं तो वो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंसेस को गेन करते हैं, वो अपनी जितनी भी नॉलेज है उसको जो है रियल लाइफ की नॉलेज से कनेक्ट कर पाते हैं, रियल लाइफ की सिचुएशन से कनेक्ट कर पाते हैं और इससे उनकी जो लर्निंग होती है वो बेटर होती है और एडवांस होती है। देन यहाँ पर फोर्थ आंसर जो आ जाएगा, क्वेश्चन जो आता है वो discuss the contribution of the pragmatism in education. Pragmatism in education के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है। तो स्कूल्स ऑफ philosophy जो हैं पांच तरह के स्कूल्स उसमें बताए गए हैं। तो इन स्कूलों में ही एक स्कूल आ जाता है प्रैग्मेटिज्म का। प्रैग्मेटिज्म प्रकृतिकवाद है। यहाँ पर प्रकृतिकवाद के जनक जो माने जाते हैं वो जॉन डीवी को कहा गया है। जॉन डीवी ने प्रैग्मेटिज्म में बताया है कि जो भी शिक्षा है वो एक तो प्रैक्टिकल नॉलेज के थ्रू देनी है, दूसरा लर्निंग बाय डूइंग के थ्रू जो है देनी है, जिससे कि बच्चे जो है अपना अपने हाथों से उन सारी चीज़ों को करते हैं तो उनको जो है एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है, बेटर नॉलेज मिलती है और प्रैक्टिकल नॉलेज मिलती है। तो इन सारी चीज़ों के थ्रू जो शिक्षा वो देते हैं, लेते हैं, जो भी एजुकेशन वो ग्रहण कर रहे हैं वो कभी भी उनके माइंड से जो है डिस्कवर नहीं होती है, वो हमेशा उस चीज़ को रिटेन करके रखते हैं और इस तरह से उनका जो एक एडवांस फॉर्म ऑफ पर्सनालिटी है वो निकल के आता है और इससे वो अपने देश को, अपने राष्ट्र को जो है अच्छा सर्व कर पाते हैं, एक अच्छे नागरिक बन पाते हैं। इस तरह से यहाँ पर प्रैग्मेटिज्म के बारे में बताया गया और इसको आपको डिफाइन करना है।
तो यहाँ पर आप प्रैग्मेटिज्म के बारे में बताएंगे, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताएंगे, कुछ प्रिंसिपल्स बताइएगा प्रैग्मेटिज्म के, जैसे कि जो सत्य है वो हमेशा बदलता रहता है, सत्य एक फॉर्म्ड होता है, एक जो है रिजल्ट होता है अपने प्रोसेस का, जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो मोटिव्स होती हैं ट्रुथ का। इसके बाद मैन जो है वो एक सोशल ह्यूमन बीइंग बताया गया है, सोशल बीइंग बताया गया है प्रैग्मेटिज्म के अनुसार। इसके बाद जो रियल वैल्यूज़ हैं, आइडल्स हैं हमारे, वो फिक्स्ड नहीं होते हैं। इन्होंने इस चीज़ का अपोजिशन किया है। इन्होंने कहा है जो पहले से आइडल्स हैं, जो पहले से मोराल्स और वैल्यूज़ हैं, उन्हें हम मानते नहीं हैं कि वो पहले से प्रीफिक्स्ड हैं, वो समय के साथ साथ बदलते भी हैं, यूटिलिटी के अनुसार, हमारी नीड्स के अनुसार भी बदलते रहते हैं। प्रेजेंट और फ्यूचर को इन्होंने इंपॉर्टेंस दी है प्रैग्मेटिज्म ने। तो इस तरह से यहाँ पर कुछ प्रिंसिपल्स हैं। फॉर्म्स ऑफ प्रैग्मेटिज्म की बात करें तो ह्यूमनिस्टिक प्रैग्मेटिज्म होता है, एक्सपीरियंशियल एक्सपेरिमेंटल प्रैग्मेटिज्म होता है, नॉर्मलिस्टिक होता है और बायोलॉजिकल होता है। Then pragmatism in education के बारे में बताइएगा तो इसका एम क्या है, करिकुलम क्या है। जैसे करिकुलम में प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी, जिन चीज़ों की यूटिलिटी है, आगे आवश्यकता है, हम सिर्फ उन्हीं चीज़ों को करिकुलम में डालेंगे जिसमें बच्चे का इंटरेस्ट आएगा, उन सारी चीज़ों को इन्वॉल्व करेंगे। जिससे बच्चे बेटर एक्सपीरियंस प्रोवाइड, अ, लेंगे, उसको एक्सपीरियंस हम करिकुलम में इंक्लूड करेंगे। प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन को भी इसमें फॉलो किया जाता है। इस तरह से मेथड्स ऑफ टीचिंग के बारे में यहाँ पर बताएंगे तो इसमें प्रोजेक्ट मेथड का यूज़ किया जाता है। देन टीचर, एजुकेशन, डिसिप्लिन और स्कूल, इन सारी चीज़ों के बारे में बताएंगे। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, प्रिंसिपल्स ऑफ आइडियलिज्म को डिफाइन करना है and how this philosophy influence the various aspect of education, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर प्लेटो मेन हो जाते हैं आइडियलिज्म स्कूल के लिए। आइडियलिज्म का मतलब हो जाता है जो हमारे आइडल्स पहले से स्टैंड करते हैं वही परफेक्ट फॉर्म है किसी भी आइडिया के लिए, किसी भी आइडल के लिए। तो यहाँ पर जो है जो सत्य माना गया है वो ट्रुथ, ब्यूटी एंड गुडनेस को माना गया है, यही परम सत्य है यहाँ पे आइडियलिज्म में। और पहले से फिक्स्ड चीज़ों को ही यहाँ पर सही मान लिया गया है, उन्हीं को परफेक्ट शेप में मान लिया गया है। तो इस तरह से यहाँ पर अल्टीमेट रियलिटी जो माना गया है वो स्पिरिचुअल को माना गया है। प्रिंसिपल्स ऑफ आइडियलिज्म की बात करें तो यहाँ पर दो फॉर्म होती हैं एक वर्ल्ड की, और इसमें दो फॉर्म में जो है एक मटेरियल वर्ल्ड होता है, एक स्पिरिचुअल वर्ल्ड होता है। दो ही सत्य हैं यहाँ पर। Ideals are more important than objects, जो भी आइडियाज़ हैं वो ऑब्जेक्ट्स से ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंस रखते हैं। और importance to man over the nature, सबसे पहले मैन इंपॉर्टेंट है, देन नेचर इंपॉर्टेंट है। इसमें फेथ बताई गई है, स्पिरिचुअल वैल्यूज़ के बारे में इंपॉर्टेंस दी गई है पर्सनालिटी को डेवलप करने के बारे बारे में, और ये लोग पूरा जो है सपोर्ट करते हैं यूनिवर्स यूनिटी इन डाइवर्सिटी में। तो इस तरह से यहाँ पर फॉर्म्स की बात करें तो पर्सनालिटिस्टिक जो है आइडियलिज्म होता है, एब्सोल्यूट आइडियलिज्म होता है, ऑब्जेक्टिव आइडियलिज्म होता है। इस तरह से ये फॉर्म्स हो जाती हैं यहाँ पर। इसके बाद आइडियलिज्म इन एम के बारे में आप डिफाइन करेंगे, एम्स क्या है, तो यूनिवर्सल एजुकेशन प्रोवाइड करना जो है इसका मेन एम था आइडियलिज्म का, और ये जो है स्पिरिचुअल डेवलपमेंट को इंश्योर करता है। इसके साथ साथ सेल्फ रेगुलेशन को भी इंश्योर किया गया है आइडियलिज्म के थ्रू। देन यहाँ पर प्रिपरेशन किया जाता है एक पवित्र जो है लाइफ के बारे में कि एक स्टूडेंट जो है वो अपनी लाइफ को सिविलाइज्ड वे में जी सके। देन यहाँ पर मोरल्स और मोराल्स और वैल्यूज़ को जो है इनहेरेंट किया जाता है एक स्टूडेंट में, एक मैन में। देन यहाँ पर डेवलपमेंट किया जाता है इंटेलिजेंस का बच्चे के। सोशल हेरिटेज जो है या कल्चरल हेरिटेज जो है इसका प्रमोशन किया गया है आइडियलिज्म में। और सबसे ज़्यादा जो बिलीव किया गया है वो ट्रुथ, ब्यूटी और गुडनेस के फॉर्म पर ही किया गया है। इस तरह से ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा आपका। इसके बाद यहाँ पर टेंथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है सिक्स नंबर पर कि what do you mean by the social stratification, describe the relation of social change with education. तो यहाँ पर सोशल स्ट्रैटिफिकेशन क्या है वो आपको बताना है। इसके बाद जो सोशल चेंज है सोसाइटी में उसका एजुकेशन के साथ में क्या इम्पैक्ट है, क्या रिलेशन है, वो चीज़ें आपको डिफाइन करनी है। द नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आता है difference between the educational sociology and sociology of education. इन दोनों टर्म्स में क्या अंतर है इसको आपको डिफाइन करना है। तो सबसे पहले आप एजुकेशनल सोशियोलॉजी के बारे में बताएंगे, देन सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन को डिफाइन करेंगे। एट्थ क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है डाइवर्सिटी के बारे में। तो diversity as the prevalent in Indian society के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। इसके बाद रूल्स बताने हैं आपको कि कैसे जो है एजुकेशन में डाइवर्सिटी को रिड्यूस करता है ये। इसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन यहाँ पर आता है जिसमें आपको डिफाइन करना है सोशियोलॉजी क्या होता है, सोशियोलॉजी टर्म को आपको डिफाइन करना है। देन एजेंसीज क्या हैं सोशलाइजेशन की, वो आपको डिफाइन करनी है। तो एजेंसीज क्या हैं सोशलाइजेशन की, इसको समझेंगे यहाँ पर। एजेंसीज ऑफ सोशलाइजेशन की बात करें तो सबसे पहले बच्चे का सोशलाइजेशन कौन करता है, तो उसके घर वाले करते हैं जो वहाँ पर हैं, या फिर उसके पीयर ग्रुप करते हैं, या फिर उसके नेबरहुड करते हैं। तो इस तरह से जो है सोशलाइजेशन हो, तो बच्चे का सोशलाइजेशन जो है स्कूल के थ्रू भी हो जाता है, इकोनॉमिक सिस्टम के थ्रू, लीगल सिस्टम के थ्रू, ऑक्यूपेशन के थ्रू, या मास मीडिया के थ्रू, या गवर्नमेंट, या फिर उसके रिलीजन के थ्रू, इन सारी चीज़ों के थ्रू उसका जो है सोशलाइजेशन होता रहता है होल लाइफ में। Then next and last most important question इसमें आता है मल्टीकल्चरल एजुकेशन क्या होती है, इस पर शॉर्ट नोट लिखना है। देन सेकेंड यहाँ पर क्वेश्चन है इनइक्वालिटी और मार्जिनलाइजेशन क्या होता है, इस पर शॉर्ट नोट लिखना है। तो इस तरह से ये टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आपके एग्जाम के लिए। आई होप कि ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए बेनिफिशियल रहे, हेल्पफुल रहे। Thank you everyone.